देश को ब्रश्टा चार और काले धन रुपी दिमक से मुक्त कराने के लिए एक और सक्त कदम उठाना जरूरी हो गया है आज मध्यरात्री यानी आठ नवंबर दोजार सोला की रात्री को बारा बजे से वर्तमान में जारी पान सो रुपए और एक हजार रुपए के करंसी नौट लीगल टैंडर नहीं रहेंगे यानी ये मुद्राएं कानुनन अमान्य होगी पान सो और एक हजार रुपए के पुरानी नौटों के जरिये लेन देन की व्यवस्ता आज मुद्रात्री से उपलब्द नहीं होगी प्रश्टाचा काले धन और जाली नौट के कारोबार में लिप्त देश विरोधी और समाज विरोधी तत्मों के पास मुझूद पान सो रुपए हजार रुपए के पुराने नौट अब केवल कागज के एक टुकड़े के समान रह जाएंगे ऐसे नागरी जो संपत्ती महनत और इमानदारी से कमा रहें उनके हितों की और उनके हक की पूरी रक्षा की जाएगी जान रहे कि एक सो रुपए पचास रुपए बीस रुपए दस रुपए पांच रुपए दो रुपए और एक रुपिया का नोट और सभी सिक्के नियमित है और लेन देन के लिए उप्योग हो सकते हैं उस पर कोई रोक नहीं है हमारे या कदम देश में ब्रश्टाचार काला धंगनिवं जानी नोट के खिलाब हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं सामाने नागरिक जो लड़ाई लड़ रहा है उसको इससे ताकत मिलने वाले हैं इन दिनों में देश वाचियों को कम से कम कखलिप का सामना करना पड़े इसके लिए हमने कुछ यवस्था किये पांसो और एक हजार रुपय के पुराने नोट 10 नमबर से लेकर 30 दिसंबर 2016 तक आप अपने बैंक या डाकगर कोस्ट आफिस के खाते में बीना किसी लिखमा के जमा करवा सकते हैं आपके पांस लगभग 50 दिनों का समय है अतह नोट जमा करने के लिए आपको अफरा तफ्री करने की कोई आवशक्तान नहीं है आपकी धनरासी आपी की रहेगी आपको कोई चिंता करने की जरुवत नहीं है पांसो रुपए या एक हजार रुपए के पुराने नोटों को खाते में डाल कर आप अपनी जरुरत के अनुसार फिर से निकाल सकते हैं केवल शुरू के दिनों में खाते में से दनरासी निकालने पर प्रती दिन 10,000 रुपए और प्रती सब्ता 20,000 रुपए की सीमा तै की गए ऐसा नए नोटों की उपलब्दता को जाहन में रखते हुए किया है इस सीमा में आने वाले दिनों में गुद्धिक कर दी जाएगी खाते में जमा करने की सुविधा के साथ साथ एक दूसरी सुविधा भी दी जा रही है तत्काम आवशक्ता के लिए 500 और 1000 रुपय के पुराने नोटों को नए इवं मान्य नोट के साथ 10 नमंबर से 30 दिसंबर तक आप किसी भी बैंक या प्रमूख और उपडाब गर हेड पोस्ट ओफिस और सब पोस्ट ओफिस के काउंटर से अपना पहचान पत्र जैसे की आधार कार्ड, मतदाता कार्ड यानि के बॉटर कार्ड, राशन कार्ड, पासपोर्ट, पैन कार्ड, इत्यादी सबूत के रुप में पेश करके आप नोग बदल सकते प्रारम में 10 नवेंबर से 24 नवेंबर तक चार हजार रुपिया तक के पुराने पांसो एवं एक हजार रुपिय के नोग बदले जा सकते हैं 15 दिनों के बाद यानि 25 नवेंबर से 4 हजार रुपिय की सीमा में वृद्धी कर दी जाएगी ऐसे लोग जो इस समय सीमा के अंदर अर्थात 30 दिसंबर 2016 तक पुराने नोट किसी कारणवस अगर जमान नहीं कर पाए उनको पांसो एक हजार रुपिय के पुराने नोट बदलने का एक आखरी अवसर भी दिया जाएगा ऐसे लोग रिजर्व बैंक के निरधारित आफिस में अपनी राशी एक गोशा पत्र यानि डिकलेरेशन कॉम के साथ 31 मार्ज 2017 तक जमा करवा सकते हैं 9 नवंबर और कुछ थानों में 10 नवंबर को भी ATM काम नहीं करेंगे प्रारम में ATM से प्रती काड प्रती दिन निकाली जा सकने वाली राशी की सिमा 2000 रुपया रहेगी फिर उसे कुछ अवदी के बाद बढ़ा कर 4000 रुपया कर दिया जाएगा वैसे तो 500 और 1000 रुपय के पुराने नोट आज रात्री 12 बजे से कानूनी तोर पर खत्म हो जाएगी परन्तु सामान्य जन जीवन की जरुनतों को ज्यान में रखते हुए मानविय दर्श्चु कौन से हमने इस प्रक्रिया में शुरू के 72 घंटों में मतलब की 11 नमबर की रात्री 12 बजे तक नागरीकों के लिए कुछ विशेश विवस्ता की है जैसे 11 नमबर की रात्री 12 बजे तक सभी सरकारी अस्पतालों में भुक्तान के लिए पूराने 500 या 1000 रुपिये के नोट स्विकार किये जाएंगे इस से वैसे परिवाद जिन में कोई बिमार है उन्हें उपचार में कोई बादा ना है एसे परियस प्रॉप में ये दिर दवाई की दुकान की ववस्ता है तो डॉक्तर के दिये गए पर्चे पर 500 और 1000 के पुराने नोटों से दवा खरीदने की सुविधा भी 72 घंटे तक फुपलब करेंगी ऐसे ही 11 नवंबर की रात्री बारा बजे तक रेलिवे के टिकेट बुकिंग काउंटर सरकारी बसों के टिकेट बुकिंग काउंटर और हवाई एड़ों पर एरलाइस के जो टिकेट बुकिंग काउंटर पर केवल टिकेट खरिदने के लिए पुराने नोट अर्था पांसो और हजार रुपय के नोग स्विकार करने की छूट होगी ऐसा हमने उन परिवारों की जरुरतों को देखते हुए किया है जो इस समय यात्रा कर रहे होगे केंद्र अथ्वा राज्य सरकार द्वारा प्रमानी कोपरेटिव की दीनचेरिया की वस्तों की बुकान जैसे केंद्रिय भंडार सफल और दुख्द विक्रे केंद्र निल्क पावर ऐसे स्थानों पर भी ग्यारा नवंबर की राद बारा बजे तक पुराने पांसो और हज छिए और दुख्डेक्षा बार दुख्ट प्रमानी हो डीग